हेलो एवरीवन, आज है सेवनटीन्थ मार्च और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं IDBI Bank के बारे में। देखिए 46 रुपीस का शेयर है, 5% की बड़ी रफ्तार आई है यहाँ पर, काफी बड़ी रफ्तार है। और जाहिर सी बात है जब कोई अनाउंसमेंट होती है गवर्नमेंट की तरफ से प्राइवेटाइजेशन को लेकर IDBI Bank में, तब तेजी देखने को मिल जाती है। लेकिन जब उसके बाद कोई बड़ा इंप्रूवमेंट नहीं देखने को मिलता तब धीरे धीरे ये गिरता भी रहता है। वीडियो में आज तेजी आई क्योंकि सरकार ने बड़ी अनाउंसमेंट भी करी थी यहाँ पर इसको लेकर, जिसके बारे में इस वीडियो में हम बातचीत भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो IDBI Bank 46 रुपीज़ का शेयर, 5% की तेजी, 2 करोड़ से भी ज़्यादा के आज वॉल्यूम समेत ट्रेड होते हुए नजर आए, बहुत अच्छी बात है। और आज बैंकिंग सेक्टर अच्छा मूड में था। इससे पहले भैया जब से सिलिकॉन वैली और सिग्नेचर बैंक की हालत खराब हुई है, कहीं ना कहीं इंडियन बैंकिंग सेक्टर की हालत खस्ता हुई है। आज अगर आप देखो तो शुरुआती दौर में काफ़ी बड़ी गिरावट दिखा रहा था इंडियन बैंकिंग सिस्टम, मतलब निफ्टी बैंक काफ़ी बड़ी गिरावट दिखा, मतलब काफ़ी बड़ी गिरावट थी, लेकिन फिर एकदम से दोपहर में मामला घूम गया यहाँ पर और काफ़ी बड़ी तेजी के साथ कह सकते हैं कि निफ्टी बैंक क्लोज हुआ है। और यहाँ पर अगर हम बात करने जाए तो आज एक बड़ी अनाउंसमेंट करी थी IDBI Bank में स्टेक सेल को लेकर। तो भैया कहा गया है कि जो सेल करने का प्रोसेस है वो ऑन ट्रैक है, और ये बड़ा इसीलिए है क्योंकि इससे पहले खबरें आना शुरू हो गई थी, रिपोर्ट्स आना शुरू हो गई थी कि शायद अपने ये जो डिसइन्वेस्टमेंट प्रोसेस है शायद उसको सरकार कुछ वक्त के लिए टाल सकती है, लेकिन अब ऐसा नहीं है। जो सेक्रेटरी है DIPAM के सेक्रेटरी है, उन्होंने सीधा क्लैरिफाई किया है कि IDBI Bank का जो डिसइन्वेस्टमेंट प्रोसेस है वो ऑन ट्रैक पर है। और जो और जो न्यूज़ रिपोर्ट क्लेम कर रही थी कि भैया ये मतलब कैंसिल हो सकता है, वो पूरी तरीके से मिसलीडिंग एंड स्पेकुलेटिव है, जो कि बहुत बड़ी बात कही गई है यहाँ पर कि भैया देखो हम तो प्राइवेट करने वाले हैं, ऑन ट्रैक है, जब बताया गया है तब ये चीज़ हो भी जाएगी। उनका ये कहना है कि the post EOL stage following reception are multiple, मतलब काफ़ी लोगों ने इंटरेस्ट दिखाया है यहाँ पर, काफ़ी लोगों ने इंटरेस्ट दिखाया है। Reports appearing in section of media indicating the possibility of the deferment of IDBI Bank disinvestment, वो मिसलीडिंग है, स्पेकुलेटिव है, बेसलेस है। चीज़ें ऑन ट्रैक चल रही है और बहुत जल्दी हम यहाँ पर आपको मतलब जो डिसइन्वेस्टमेंट का प्रोसेस है वो हो जाएगा, जो कि बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 60.72% का जो स्टेक है IDBI Bank में वो बेचने का बात हो रही है, जिसमें से आप देखो तो सरकार मतलब गवर्नमेंट और एलआईसी दोनों यहाँ पर स्टेक ओन करते हैं, कुल मिलाकर 94.71% का।
जिनमें से अगर हम बात करें तो सरकार यहाँ पर जो बेचेगी, मतलब सरकार के पास जो होल्डिंग है वो 45.48% की है, जिनमें से 30.48% सरकार बेचेगी और एलआईसी की 49.24% की कुल मिलाकर जो हिस्सेदारी है उनमें से 30.24% बेचेंगे एलआईसी। मतलब कुल मिलाकर बन जाती है ये होल्डिंग 60.72%, मतलब मेजोरिटी स्टेक यहाँ पर बेच देंगे, जिसकी वजह से कंट्रोलिंग स्टेक जिनके पास, मतलब जो खरीदेगा उनके पास यहाँ पर आ जाएगी। Government has receive initial bids in January from multiple bidders, मतलब भैया जनवरी में ही कई सारे बिडर्स ने यहाँ पर बिड करी हुई है। And financial bids for IDBI Bank will called only after due diligence, मतलब सिंपल सी बात है, कोई भी अगर बिड सबमिट करता है तो भैया ड्यू डिलीजेंस किया जाता है कि कम जो बिड कर रहा है वो जेन्युइन पर्सन है कि नहीं, पैसा चुका पाएगा कि नहीं और बैंक को ठीक से चला पाएगा कि नहीं, एक्सपीरियंस कितना है वो सब चेक किया जाता है यहाँ पर कि भैया बैंकिंग सिस्टम का कितना एक्सपीरियंस है इनको इस फील्ड से है कि नहीं, वो सब कुछ चेक किया जाता है यहाँ पर। और कहीं ना कहीं ये एक अच्छा इंडिकेटर है। और देखो जब भी इसको लेकर खबरें आई है ना कि सरकार जब भी बात करती है कि हम बेच देंगे बेच देंगे, शेयर भाग जाता है। और देखो जब बेचने की प्रोसेस शुरू हो रही थी, हम सब जानते हैं कि जब बेचने की प्रोसेस शुरू हुई थी ये भागना शुरू कर गया था, लेकिन बाद में गिरता चला गया जब तक कोई अपडेट नहीं आई। और जैसे ही सिलिकॉन वैली बैंक और सिग्नेचर बैंक की गिरावट की खबरें आना शुरू हुई, ये भी टूटना शुरू हो गया। हालांकि रिकवर जरूर करा, लेकिन अगेन मैं कह दूं कि एक प्रॉब्लम है यहाँ पर भी, और प्रॉब्लम ये है कि आप देखो यहाँ पर कि सरकार, गवर्नमेंट और एलआईसी दोनों की कुल मिलाकर होल्डिंग यहाँ पर बनती है 94.71%, जिनमें से ये लोग बेचेंगे 60.72%। मतलब अभी भी देखा जाए तो 30% जितनी जो होल्डिंग, 34% जितनी जो होल्डिंग होगी वो गवर्नमेंट और एलआईसी के पास कंबाइन होगी। मतलब कहीं ना कहीं देखो एक चीज़ ये होती है कि शायद सरकार के पास भी कुछ पावर रहेगा कि कुछ चीज़ों को वो डिफर कर पाए, वो देखना होगा। क्योंकि अभी हाल फिलहाल में एक ताज़ा एग्जाम्पल है हिंदुस्तान जिंक का। देखिए हिंदुस्तान जिंक में प्रमोटर है वेदांता ग्रुप यहाँ पर, ठीक है, और गवर्नमेंट यहाँ पर होल्डिंग रखती है 29.54% की और वेदांता 64.92% की होल्डिंग रखता है। वेदांता चाहता था कि भैया हिंदुस्तान जिंक इतना हिस्सा खरीद ले, लेकिन सरकार ने अपोज किया कि जी नहीं, आप नहीं कर सकते, क्योंकि सरकार की भी बहुत सारी होल्डिंग है यहाँ पर, जिसकी वजह से मामला अटक गया है। तो आने वाले दौर में डिसीजन मेकिंग पावर किन के पास रहेगा, या फिर मान लो कि जो भी खरीदेगा IDBI Bank में हिस्सेदारी, जो भी कंट्रोलिंग स्टेक ले लेगा, लेकिन बाद में क्वेश्चन ये होता है कि क्या सरकार यहाँ पर कंट्रोल कर पाएगी बाद में, मतलब कि कोई डिसीजन में सरकार डिफर करे या फिर मतलब सरकार कोई डिसीजन को ना माने या फिर अनबन हो, ठीक है, सरकार और जो भी यहाँ पर खरीदारी करेगा उनके डिसीजंस को लेकर, तो क्या होगा तब? तो ये क्वेश्चन जरूर हो रहा है कि भैया अगर कोई खरीदारी करेगा तो फुल पावर फुल अथॉरिटी के साथ खरीदारी करना चाहेगा, जो कि टाटा ने बड़ा अच्छा गेम खेला। टाटा ने जब एयर इंडिया को अक्वायर किया तो, तो यहाँ पर ऐसा नहीं कि थोड़ी सी क्वांटिटी सरकार रखे, थोड़ी सी क्वांटिटी टाटा रखेगा। टाटा ने हंड्रेड परसेंट खरीदा कि भैया फुल्ली दोगे तो लेंगे हम यहाँ पर। तो एक क्वेश्चन ये भी है कि क्या इस मॉडल पे काम किया भी जाएगा कि नहीं। और दूसरी बड़ी बात यहाँ पर जब से सिलिकॉन वैली और सिग्नेचर बैंक वाला कांड हुआ है, कहीं ना कहीं बैंकिंग सेक्टर प्रेशर में है। तो ऐसे में कोई बड़ा बैंक IDBI Bank को इतने बड़े भारी कीमत में खरीदारी करेगा कि नहीं, कब आएगा कैसे आएगा, वो भी देखना इंटरेस्टिंग होगा यहाँ पर। IDBI Bank की अगर हम बात अगर करें तो काफ़ी बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड यहाँ पर जरूर हुए। According to money control user hundred percent लोग कह रहे खरीदारी करो। मेरी क्या राय है वो भी मैं शेयर करूँगा आगे वीडियो में, लेकिन देखा जाए तो इनके परफॉर्मेंस में रेवेन्यू में कुछ खास अच्छा असर नहीं है और ये एक अच्छा साइन नहीं है। पहली चीज़, तेईस हज़ार करोड़ से रेवेन्यू बाईस पे आए, बीस पे आए, उन्नीस पर आए, अट्ठारह पे आ गए। प्रॉफिट अगर आप देखो तो हालांकि वो बढ़ा है यहाँ पर, आप देख सकते हैं यहाँ पर पहले लॉस में था अठारह, दो हज़ार अठारह में, उन्नीस और बीस में लॉस में था, बड़े बड़े लॉस थे, पंद्रह हज़ार बारह हज़ार करोड़ तक के लॉस थे। लेकिन इक्कीस में क्या हुआ, पंद्रह सौ करोड़ का प्रॉफिट हुआ, फिर बाद में दो हज़ार पाँच सौ करोड़ तक के भी प्रॉफिट देखने को मिले। और अभी भी अगर हम देखें तो अच्छा परफॉर्मेंस कंटिन्यू है IDBI Bank में। IDBI Bank में अगर मैं इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स को अगर मैं दिखाने की कोशिश करूं तो लास्ट क्वार्टर में इनका जो इंटरेस्ट अर्निंग था वो 5,231 करोड़ का रहा, जो इससे पहले 4,977 करोड़ था, इससे पहले 4,624 करोड़ था। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर रेवेन्यू थोड़ा थोड़ा करके बढ़ रहा है और सबसे बड़ी तेजी से इनके प्रॉफिट बढ़ना शुरू हो चुके हैं। 927 करोड़ का प्रॉफिट इन्होंने कमाया लास्ट दिसंबर क्वार्टर में, इससे पहले सितंबर में 828 करोड़ का प्रॉफिट था, इससे पहले दिसंबर में 578 करोड़ का प्रॉफिट था। मतलब हर बार प्रॉफिट बढ़ रहा है और ये बहुत अच्छी बात है यहाँ पर कि अच्छे प्रॉफिट्स हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। लेकिन फिर भी देखना होगा कि इनके रेवेन्यू में कोई उतना डिसाइसिव ग्रोथ आता है कि नहीं, क्योंकि जिस तरीके से इंटरेस्ट रेट बढ़ रहे हैं उसको ध्यान में रखना पड़ेगा कि आने वाले वाले दौर में देखो ऑलरेडी हम ये मान के चल रहे हैं कि बैंकिंग सेक्टर सात से आठ परसेंट की गिरावट दिखाएगा। भले ही आज तेज़ी आई है लेकिन फिर भी आने वाला दौर उतना भी अच्छा नहीं होगा जब इंटरेस्ट रेट शायद अगर बढ़ते नजर आए आने वाले दौर में, तो कहीं ना कहीं खबरों का बाजार गर्म रहेगा। इंटरेस्ट रेट बढ़ते हैं तो प्रॉब्लम होगी, डिमांड में श्रिंक आएगा, थोड़ा बहुत असर पड़ेगा और कहीं ना कहीं IDBI Bank आज इस खबर के चलते भाग गया है। लेकिन जब तक खबर नहीं होती है कोई, ये धीरे धीरे गिरता रहता है। तो अभी के लिए मैं इतना ही कहूँगा, IDBI Bank में फोर्टी सिक्स रुपीज़ का शेयर है, अच्छी बात है। अगर थोड़ा सा और ऊपर जाता है तो खरीदारी के मौके बनेंगे यहाँ से, लेकिन बाइंग की रिकमेंडेशन मेरी अभी नहीं है। मुझे लगता है कि चालीस रुपये के नीचे अगर जाता है तो एक बार के लिए वहाँ पर सोचा जा सकता है, रिस्क लिया जा सकता है बाइंग को लेकर, लेकिन अभी नहीं। बाकी मर्जी आपकी। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आए हो तो लाइक और शेयर करें। अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और IDBI Bank के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.